इस वीडियो में मैं आपके साथ बात करूंगा नीट 2020 के application forms related कुछ informations के बारे में next month आपका application form जो है नीट 2020 के लिए आपका release कर दिया जाएगा उसकी important dates क्या है जो पहले announce कर दी गए यह वो मैं आपसे इस वीडियो में बात करूंगा साथ ही साथ बात करूंगा कि कौन-कौन सी document जो है वो आपको required होगी नीट 2020 के application form filling करने के लिए तो वीडियो को बिने skip के होए एक बार रेंट तक जरू देख लें तो students NTA जो अपना official information voucher होगा नीट 2020 के application form से लेटेड examination patterns related और examination syllabus जितने भी changes होगे question paper pattern कैसा होगा उसका जो information voucher होगा वो NTA अपनी website पे 2nd of the December को publish कर देगा अगर बात करें नीट 2020 के registration कब से start होगे तो वो 2nd of the December से आपके नीट 2020 के registration start हो जाएंगे जो कि आपके 31st of the December तक चलेंगे आप 31st of the December तक अपना registration NTA की official website पर जाके कर सकते हैं मैं आपको बता दू students कि आप जो अपना registration करवा है वो NTA की official website पर ही जाके करवा है लास्ट येर ऐसा हुआ था है कि कई सारी other websites भी ऐसी बन चुकी थी जो NTA का registration आपको करवा रही थी और आपसे students का पैसा जो वहाँ पर लिया जा रहता तो ये कि यहाँ पर मैं आपको बता दू कि आप NTA NEET की official website पर जाके ही अपना registration अगर आप घर पर बैटके कर रहे हैं या किसी cafe पर जाके करवा रहे हैं तो आप NTA की official website से ही registration करें देन आता है last date of the submitted of the application fees भी आपकी 31st December होगी जैसी कि आपने fees payment का जो option होता है वो आपका last option होता है आप NTA का पूरा application form फिल कर दिया आपने माली जे 3rd of the December को तो आप fees जो अपनी 31st of the December तक पे कर सकते हैं अगर आपकी fees पे नहीं होगी तो आपका application form जाए वो submitted नहीं माना जा जाएगा जिन बात करें जो correction की window होगी जिन student से कोई mistake होगी होगी उसकी officially अभी date कोई announce नहीं होई है फट वो होगा first week of the second week of the January में आप अपना correction जो है need application form में करवा सकते हैं कई सारी students mistakes हो जाती है वो अपना address या name में कोई mistake हो जाती तो यह सारी के सारी changes आप हाँ पे कर सकते because आपके application form में आप जो data fill करेंगे वही आपके document से match किया जाएगा अगर आपका match नहीं होगा तो आँगे आपको थोड़ी सी problem face करनी पड़ जाकती हैं इसलिए बिल्कुल correctly ही अपना application form आप fill करें then आप सभी को dates मालूम है dates आपकी third of the makeo need 2020 का examination होगा अब बात करें कि कौन कौन सी documents जो है वो आपको बहाँ पर requirement होगी registration के लिए तो जिससे आप उनी documents से अपना application form fill करें ताकि आपको कोई भी गलती के chances आपको बहाँ ना मिले तो पहला है आपको अपना एक valid mobile number होना चाहिए जो कि आपका counselling तक आपके need examination तक आपका वो number activate आपको अपना रखें second एक valid email address होना चाहिए email address मांगते हैं देखिए आप एक mistakes आप students करते हैं जिन students की email ID नहीं होती है तो वो क्या करते हैं कुछ cafe बालों से वहीं पे कोई भी unknown उनकी email ID वो आपके डलबा ले तो ऐसी mistakes मत करिए खुद की email ID अगर आपकी नहीं हो तो आप अपनी खुद की email ID बना ले और उसी email ID को वहाँ पे fill करवाएं then class 10th की details and class 12th की details जैसे की mark seat certificate और आपकी school की details वहाँ पे चाहिए होगी कि school का नाम क्या है यह सब आपको वहाँ पे fill करना होगा next step photo identity proof आधर काड आधर काड आधर का आपको पहली share कर दी गई थी कि आधर काड जो होगा compulsory होगा में भी this year से biometric attendance need entrance examination में आपकी email हो जाएगी because जैसे कि आपने देखा तमिल लाडू में जो cases देखने को मिले तो जिसके according ministry of family and health welfare यह approval चाहती है passport size photo scan passport size photo जिसमें white background हो और current की उस पे नीचे date हो और आपके signature signature चाहिए होगे और अगर उसके लिए आप applicable होगे अगर signature के लिए अगर signature वहाँ पर मांग रहा है तो then आपको fees payment करने होगी आप net banking debit card किसी से भी fees पर कर सकते हैं यह तो सारे documents होगे और take information और मैं आपनों के साथ share करना चाहूंगा कि आपको need का form fill करने के बाद आपको एक password मांगता है आपसे कि आप अपना एक password वहाँ पर create क करते हैं और वह cafe वाला जो होता है वह सेम पासबर्ट हर students का वही फिल करता है और वहाँ पर पासबर्ट और registration ID आपकी save कर लेता है तो students ऐसा कई बार case हुआता तो ऐसा नहीं को ना आप अपना खुद का password चूज करना उससे बोलना कि मैं अपना खुद का password डालना चाहूंग बिकॉज कई बार ऐसा होता है वह आपको password या तो फुल फिल करें तो अपना password चेंज करने वहाँ पासबर्ट आपना लॉग इन करके आपकी डिटेल अगर correction टाइम पर चेंज कर सकता है तो बाद में आपको problem होती है ऐसा कई students के साथ हुआ है इसलिए मैं information आपके साथ share करन हुआ है